नमस्कार एंड वेलकम. अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल या घंटी को ज़रूर प्रेस करें। वन डे वन लेसन, यानी हर दिन कुछ एक नया सीखना है। तो चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। आप इलेक्ट्रिकल में कहीं भी काम कर रहे हो, Transformer तो आपके आसपास ज़रूर होगा, चाहे सब स्टेशन में power transformer हो या फिर distribution transformer हो, और समय समय पर ये Transformer का ऑयल का फिल्ट्रेशन करना पड़ता है। कभी-कभी होता है, लेकिन oil फिल्ट्रेशन के बारे में आज हम सीखेंगे, जानेंगे। तो चलिए, oil filter machine, transformer का oil filter machine काम कैसे करता है, उसको चलाता कैसे है, सारे चीज़ आज आपको विस्तार से मैं बताता हूँ। तो चलिए देखते हैं। Transformer oil filtration plant या यूँ कहें transformer oil filtration machine के बारे में आज हम जानेंगे। आइए फ्लो डायग्राम देखते हैं। सबसे पहले ये देखिए ऑयल इनलेट, यहाँ से ऑयल अंदर जाता है, ये वाल है, वाल के बाद में magnetic stainer, ये बाईपास वाल्व दिया है, बाईपास करके magnetic stainer के बाद में फिर वाल आया है। उसके बाद हीटर में, हीटर में जाता है ऑयल, हीटर के बाद में ये देखिए cores filter, मोटा मोटा फिल्टर, ये fine filter, बारीक वाला फिल्टर। उसके बाद में ये degreaser टैंक का ऊपर से आगे जाके ये बूस्टर पंप में जाता है। बूस्टर पंप से ऑयल आगे जाता है मॉइस्चर ट्रैपर में, यहाँ मॉइस्चर पकड़ लिया जाता है, मॉइस्चर को यहाँ से निकाल देते हैं। उसके बाद डी ग्रीजिंग टैंक, डी ग्रीजिंग टैंक होके ये जो है डिस्चार्ज पंप होके ऑयल जो है वाप, वह वापस जाता है। तो फिल्टर machine में ऑयल आता है और ये इतना सारा फिल्ट्रेशन होने के बाद में फिर वापस Transformer में चला जाता है, ऑयल साफ होता है। यहाँ पे देखते हैं ऑयल इनलेट का, ये देखिए वह यहाँ पे है ऑयल आउटलेट है बाजू में लेफ्ट साइड वाला। हाँ, उसके बाद machine को थोड़ा और देखते हैं। ये देखिए सक्शन पंप जो है, यहाँ से ऑयल को सक्शन खींचते हैं ऑयल को। magnetic stainer, यहाँ पे जो चुंबक से पक, थोड़ा सा ऑयल का जो कचरा है उसको साफ क-, क-, किया जाता है। इसके बाद ऑयल जाता है फिल्टर में, cores filter, जो मोटे मोटे कचरा जो है यहाँ पे निकल जाता है cores filter में, और जो बारीक बारीक कचरा जो बचता है वो fine filter में यहाँ पकड़ा जाता है, यहाँ पे छन लिया जाता है, छन दिए, छन छन जाते हैं ऑयल को। इसके बाद में हीटर से गुजरते हैं। हीटर में क्या ऑयल गर्म हो जाता है तो नमी या पानी वगैरह अगर जो हीटर में होता, ऑयल में होता है वो पूरा निकल जाता है। तो इस machine को चलाने के लिए ये पैनल है, इस पैनल को कैसे ऑपरेट करेंगे उसको मैं बताता हूँ कि आपको अगर ये machine चलाना होगा तो कैसे चलाएंगे। ये बटन के ऊपर में एक दो तीन चार लिखा हुआ है, फिर भी फ्लो डायग्राम आपने देखा उस, उसके, आ, उसके साथ मैं बता देता हूँ। ये देखिए सबसे पहले वैक्यूम पंप को हम चालू करेंगे। ये वैक्यूम का बटन, ये वाला बटन को हम, हम चालू करेंगे तो हमारा क्या होगा, वैक्यूम पंप चालू हो जाएगा। वैक्यूम पंप चालू करने के बाद हम चालू करेंगे बूस्टर पंप को। बूस्टर पंप चालू करने के लिए ये दो नंबर जो लिखा है, ये वाला बटन को हम चालू करेंगे तो हमारा बूस्टर पंप चालू हो जाएगा। बूस्टर पंप चालू होने के बाद हम सक्शन वाला, अभी बंद है, ये सक्शन वाला पंप को चालू करेंगे। तीन नंबर, ये देखिए इन इन लिखा है, तीन नंबर ये वाला बटन चालू करेंगे तो ऑयल खींचना शुरू कर देगा। तो ऑयल खींचना शुरू कर देगा machine में तो ऑयल आना शुरू हो गया। अब ऑयल जो है धीरे धीरे ये जो डी ग्रीजिंग टैंक है, इस टैंक में आके जमा होने लगेगा। तो हमको जो ये विंडो है कांच का, ये शीशे का जो खिड़की दिख रहा है, वहाँ से देखना है कि ऑयल कितना आया है, कैसे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी थोड़ा देर में आपको दिख जाएगा। बाकी ये machine में क्या है, मेनली क्या है कि magnetic stainer है, जिसमें लोहे का कचरा जो है वो साफ़ हो जाएगा। उसमें वो दो फिल्टर है, एक कोर्स है, एक फाइन है। वो होने के बाद ये डी ग्रीजिंग टैंक है। ये देखिए यहाँ पे झाग जैसे आपको दिखेगा टैंक के अंदर में, एक खिड़की से दिखेगा, हाँ, क्योंकि वो छन के आता है और इतना जगह से इतना फिल्टर होके आता है तो पूरा झाग झाग हो जाता है पूरा तेल। ये तेल को ये जो ये विंडो में जो निशान देख रहे हैं ना, इसका आधा आधा तक हम ऑयल यहाँ लेंगे, उसके बाद में इसका सर्कुलेशन चालू करेंगे। जैसे कि आपको बताया मैं, ये टैंक का नाम जो है डी ग्रीजिंग टैंक है, इसी में ऑयल आके जमा होता है। फिर हम जो डिस्चार्ज वाला जो पंप चालू करके ऑयल को आगे फिर वापस भेजते हैं। ये देखिए तेल आना यहाँ यहाँ तक पहुँच गया है, धीरे धीरे तेल आगे बढ़ रहा है। तो ये जो सफ़ेद वाला निशान है आप देख रहे हो, वो सफ़ेद वाला निशान तक हम ऑयल को लेंगे, फिर उसको सर्कुलेशन सर्कुलेशन करेंगे। तो transformer oil का समय समय पर मैं फिल्टर machine से साफ़ करना पड़ता है। तो ये machine का हमेशा उपयोग तो नहीं होता, लेकिन कभी-कभी उपयोग होता है, तो थोड़ा बहुत जानकारी रहने से वो अच्छा होता है। इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए, अभी क्या है, हम इसका डिस्चार्ज वाला जो पंप है इसको चालू करेंगे, और क्योंकि ऑयल हमारा उधर आ गया है तो डिस्चार्ज आउट, ये देखिए आउट लिखा है, ऊपर में फोर लिखा है, ये वाला स्विच से हम डिस्चार्ज वाला पंप चालू करेंगे। तो अभी क्या हो गया कि ऑयल सर्कुलेशन Transformer से ऑयल आ रहा है और पूरा फिल्टर होके वापस जा रहा है। आएगा, फिल्टर होगा, जाएगा, चलता रहेगा। ये यहाँ पे ड्राइंग है इस machine का, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, कभी ज़रूरत पड़ गया आपको तो, काम पड़ गया तो। machine मिलते मिलते सारे machine जो है अलग अलग कंपनी का होता है, लेकिन मिलता जुलता एक जैसी होता है, काम फंक्शन जो है वो ये ऐसी होता है। तो मुझे पूरा उम्मीद है कि फिर कभी transformer oil का फिल्ट्रेशन, oil filtration की ज़रूरत पड़ गया तो आप आसानी से इस काम को कर सकते हैं। ये देखिए जो पाइप लगा है, इन और आउट दोनों पाइप जो है Transformer में लगा हुआ है, और इस Transformer का ऑयल सर्कुलेशन फिल्ट्रेशन हो रहा है। और जैसे हमने ये oil filter के पहले वैल्यू लिया है, और फिल्ट्रेशन हो जाएगा तो transformer oil का bdv voltage, breakdown voltage को चेक करेंगे।
उम्मीद है कि ये वीडियो की जानकारी कभी ना कभी आपका काम पे आएगा, ये जानकारी आपके लिए। आप कितना पढ़ाई किया ये ज़रूरी नहीं है, आपके अंदर अगर ललक और लगन है, इलेक्ट्रिकल और instrumentation का पूरी पढ़ाई मेरे वीडियो से आप सीख सकते हैं। तो पूरी पढ़ाई करने के लिए जुड़ जाइए मेरे चैनल के साथ, सब्सक्राइब करके, और देखते रहिए मेरा एक एक वीडियो लेसन बाय लेसन। मेरे चैनल में जाकर शुरू से एक एक वीडियो को देखिए और सीखिए इलेक्ट्रिकल और instrumentation का पूरा काम।